रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
Samrat Choudhary ने Nitish Kumar से की इस्तीफे की मांग, Nitish Kumar पर बोला जमकर हमला। पुलिस को मिली बड़ी सफलता, लूटपाट करने वाले 6 सदस्यों को किया गिरफ्तार। कराटे प्रतियोगिता का आयोजन, ग्रैंड मास्टर कांचू स्टार करेंगे उद्घाटन। बाइक सवार अपराधियों ने व्यापारी को मारी गोली, गोली लगने से युवक गंभीर रूप से हुआ घायल। गन्ने के खेत में लगी भीषण आग, 3 एकड़ फसल जलकर हुई राख। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का। खबर Patna से है, जहां बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष Samrat Choudhary ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar से इस्तीफे की मांग की। वहीं Nitish Kumar पर जमकर हमला बोलते हुए Samrat Choudhary ने कहा कि जिस भी दल में मुख्यमंत्री Nitish Kumar रहेंगे उस दल की हार सुनिश्चित है।
Nitish Kumar ji की अहंकार की हार हुई कल कुढ़नी विधानसभा में। कुढ़नी विधानसभा के महान मतदाताओं ने Nitish Kumar के अहंकार को हराने का काम किया। Nitish Kumar ji के राज में भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, उसको हराने का काम किया। बिहार में शराब माफिया बढ़ रहे हैं, उसको हराने का काम किया। और Nitish Kumar ji को आपके माध्यम से अब ये बहुत नैतिकता की बात करते रहे हैं। 2014 में इन्होंने नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दिया था। आज हम लगातार चुनाव हारने के लिए Nitish Kumar से आपके माध्यम से इस्तीफे की मांग करता हूं।
खबर Patna से है, जहां पुलिस ने राहगीरों से लूटपाट करने वाले कुल 6 सदस्यों को गिरफ्तार किया और गिरफ्तारों के पास से भारी मात्रा में अवैध हथियार भी बरामद किए। वहीं इस पूरे मामले में एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लो ने पूरी जानकारी दी।
ये तीनों हथियार सप्लायर थे। इन लोगों को इनके पास से जो भी हथियार मिला था, जब इनसे पूछताछ किया गया और हम लोगों ने मोबाइल का एक्सट्रैक्ट निकाला तो ये तीनों वो लोग थे जो इनके अलावा अन्य आपराधिक गिरोहों को भी हथियार सप्लाई करते थे। ये पूरा चेन बनता गया। तो इन तीनों के यहाँ से 2 देसी लोडेड पिस्टल और 23 जिंदा कारतूस इनके पोजेशन से बरामद हुए हैं। तो ये एक पूरा चेन हम लोगों ने वर्कआउट किया है और ये जो 3 बाद में पकड़े गए हैं खाजकिला थाना से, ये इनके अलावा और भी ग्रुप्स को हथियार सप्लाई करते हैं।
खबर नवादा से है, जहां सदर अस्पताल के प्रसव वार्ड में एक प्रसूता की मौत हो जाने के बाद महिला के परिजनों ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद मौजूद लोगों ने आक्रोशित परिजनों को शांत कराया। वहीं अस्पताल प्रशासन ने नगर थाने पुलिस को सूचना दी। सूचना के बाद पहुंची पुलिस ने मामले को शांत कराया और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
साफ सफाई किया, दोनों बोला बच्चा जच्चा ठीक है, साफ सफाई किए हैं तो हमको पैसा लाओ। हम बोले गरीब है मैडम, हम लोग सपेरा साफ दिखाते। बोला नहीं नहीं लगेगा। बच्चा नहीं दे रहा था, सुनिए, बच्चा नहीं दे रहा था, पैसा मांग रही थी नर्स मधु मैडम, कही कि तुम पैसा लो, समझ गए ना।
कौन पैसा मांग रहा था? पैसा कौन मांग रहा था? कितना कितना का मांगते?
तो हम 1000 रुपये उसको नगद पैसा दिए, 1000 रुपये कैश दिए। उसके बाद फिर बोले मैडम ठीक है बच्चा जच्चा, बोला ठीक है दोनों तुम्हारा ठीक है। बोले मैडम हम चल आएंगे। बोले एक आध घंटा हम तुम लोग घर चले जाओगे, थोड़ा सा बर्दाश्त करो। फिर हम कुछ समय बीता, हमने चाय अपने से पिलाया, बिस्कुट भी खिलाया। उस समय बोला कि दर्द उठ रहा है। हम बोले मैडम को, मैडम देखिए ना दर्द बोल रहा है। फिर मैडम आए, खून जांच लिखा, खून में खून ठीक था, 8-9 यूनिट प्लस था। उसके बाद फिर दर्द उठा और दर्द के दौरान हमने मैडम को बोले सुइया लगाई और 5 से 7 मिनट के बाद हमारी पत्नी का मृत्यु हो गया।
खबर नवादा से है, जहां जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सूरज पेट्रोल पंप के पास तेज रफ्तार ट्रक ने एक बाइक सवार युवक को रौंद दिया, जिसके बाद मौके पर ही युवक की मौत हो गई और ट्रक चालक वाहन छोड़कर फरार हो गया। बता दें, इस घटना में युवक के परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। खबर पश्चिम चंपारण बेतिया से है, जहां नरकटियागंज नगर परिषद अंतर्गत गौशाला रोड में एक भव्य कराटे का आयोजन किया जा रहा है। आयोजन का उद्घाटन मुख्य अतिथि ग्रैंड मास्टर कांचू मास्टर फीता काट कर करेंगे। बता दें कि पश्चिम चंपारण में पहली बार ग्रैंड मास्टर का आगमन हो रहा है। बता दें कि इस आयोजन में सभी प्रकार के बच्चे बच्चियों को कराटे की प्रशिक्षण दिया जाएगा।
मार्शल आर्ट जो कि इंडिया का नंबर 1 ब्रांड है, कोई भी मार्शल आर्ट का इस तरह का इंस्टीट्यूशन अपने इंडिया में नहीं है जो कि हाँ इस फ्रेंचाइजी मोड में चलता हो, जिसे प्रॉपर एक एकेडमी में 3 तरीका व्यवस्था और सारा रजिस्टर्ड हो। हमारे यहाँ कराटे की जो है, कराटे का registered India generation karate federation के द्वारा चलाया जाएगा। इसका टोटल सर्टिफिकेट जो होगा सारा गवर्नमेंट रजिस्टर्ड यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा।
खबर मधुबनी से है, जहां जयनगर थाना क्षेत्र के रेलवे स्टेशन परिसर में बाइक सवार अपराधियों ने मुद्रा एक्सचेंज व्यवसायी से रुपया लूटने की कोशिश नाकाम होने पर व्यवसायी को गोली मार दी, जिसके बाद युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने युवक की गंभीर हालत को देखते हुए रेफर कर दिया।
बैठे थे, कौन मोटरसाइकिल से आया है और हमें मालूम भी नहीं पड़ा कि गोली मारा है। बाद में देखे हाथ में ब्लड आया ना, तभी लगा कि गोली लगा है।
खबर पश्चिम चंपारण बेतिया बगहा के रामनगर से है, जहां 3 एकड़ में लगे गन्ने की फसल जलकर पूरी तरह से बर्बाद हो गई। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची रामनगर पुलिस बल के साथ अग्निशमन वाहन भी मौके पर पहुंचे और काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। लेकिन आग पर जब तक काबू पाया जाता तब तक आधे से ज्यादा फसल जल चुकी थी। फिलहाल आग लगने का कोई सटीक कारणों का पता नहीं चल पाया है।
खाना खाने के दौरान मैंने यहाँ से फ़ोन गया कि आपके परिवार के खेत में गन्ना में आग लग गया है, तो हम लोग खाना छोड़कर भागे हुए आए। यहाँ देखे मेरा गन्ना जल रहा है, जिसकी सूचना मैंने स्थानीय थाने को दी। स्थानीय थाने द्वारा अग्निशमन में लाकर आग पर कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया।
रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए prime TV के साथ।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
हॉलीवुड से लेकर Bollywood तक, एक्टर से लेकर सिंगर तक, फिल्म जगत की हर चटपटी खबरों से आपको कराएंगे रूबरू। पहले पर्दे की अंदरूनी बातों पर होगी गॉसिप। देखिए बॉलीवुड मसाला सिर्फ prime TV पर।
सियासी दिग्गजों से जानेंगे राजनीतिक दांवपेच, अफसरशाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी। सांसद से लेकर विधायक तक, आईएएस से लेकर आईपीएस तक सबसे होगी बात। शख्सियत शनिवार और रविवार शाम 7 बजे सिर्फ prime TV पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करते हैं खबरों की ओर। भागलपुर पीरपैती थाना क्षेत्र के छोटी दिलोरी गांव में नीलम देवी की हत्या के बाद राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। भारतीय जनता पार्टी के नेता एक एक कर पीड़ित के परिजनों से मिलने आ रहे हैं। बीजेपी एमएलसी व बिहार सरकार के पूर्व उद्योग मंत्री शहनवाज हुसैन पीड़ित परिवार के गांव पहुंचे। पूर्व मंत्री ने परिवार वालों से घटना को लेकर जानकारी ली। वहीं दोनों आरोपियों के खिलाफ स्पीडी ट्रायल चलाकर कठोर से कठोर सजा दिलाई जाने को लेकर पुलिस प्रशासन से मांग भी की। साथ ही उन्होंने कहा कि पीड़ित परिवार को आर्थिक मदद मिल सके, इसके लिए वह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बात करेंगे।
जिस दिन मुझे ये घटना मालूम हुई थी उसी दिन मैंने एसपी साहब से और प्रशासन से बातचीत की थी। बहुत निर्दयता से हत्या हुई है, इंसानियत के ख़िलाफ़ है। कभी भी हमारे इस इलाके में इस तरह की हत्या कभी नहीं हुई। ये पहली घटना है भागलपुर ज़िले में कि इस तरह एक महिला को घात लगाकर इसे मौत के घाट उतार दिया जाए। तो जो इसमें शख्स शामिल है उसकी गिरफ्तारी हुई है और स्पीडी ट्रायल के साथ उसको सज़ा कराएंगे।
खबर पर हमारे संवाददाता कृष्णा पटेल हमसे जुड़ेंगे। कृष्णा, भागलपुर में नीलम देवी की हत्या हुई थी, जिसके बाद राजनीतिक सरगर्मी भी तेज हो गई है। भारतीय जनता पार्टी के एक एक नेता पहुंच रहे हैं। कैसे नीलम देवी की हत्या की गई थी, क्या वजह थी हत्या की, क्या कुछ पूरा मामला था?
नीलम देवी बताया तो बिलोरी गांव की रहने वाली थी, वो मार्केट गई हुई थी, तभी वहां के मतलब पहले वहां पे घात लगाए अपराधियों ने मिलकर उसका गला काट दिया, पूरा बेरहमी से उनको काटा गया। और कुछ दिन पहले मतलब अभिनेता प्रतिपक्ष विजय सिंह भी आए हुए थे उनके घर पे और साफ साफ मांग किया गया था कि इनका स्पीड ट्रायल करा करके जल्द से जल्द आरोपी को फांसी की सजा दिलाई है। बता दें कि सारे आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है।
जी कृष्णा, मंत्री शहनवाज हुसैन भी पीड़ित परिवार से मिलने पहुंचे, उन्होंने क्या कुछ कहा, क्या कुछ आश्वासन दिया है पीड़ित परिवार को?
उसने भी पीड़ित परिवार से कहा है कि जल्द से जल्द आरोपियों को सजा दिलाई जाएगी और जहां तक हो सके भी मदद की बात कही गई है कि जहां तक हो सके मदद पीड़ित परिवार को दिया जाएगा।
धन्यवाद कृष्णा तमाम जानकारियों के लिए। खबर पश्चिम चंपारण बेतिया से है, जहां नरकटियागंज नगर परिषद स्थित मगध शुगर मिल के मनमानी रवैये की वजह से स्थानीय किसानों में काफी आक्रोश है, जिसके चलते उन्होंने भारतीय किसान महासंघ के बैनर तले जमकर प्रदर्शन किया और मिल प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि मिल में पेराई सत्र शुरू होने के पहले ही स्थानीय अनुमंडल अधिकारी के साथ बैठक में यह कहा गया था कि पहले स्थानीय किसानों की गन्ने की खरीद होगी, उसके बाद ही और कहीं से गन्ना लिया जाएगा।
12 तारीख को मिल चलने से पहले एसडीओ साहब हम किसानों को बुलाए थे, मिल वालों को बुलाए थे। तय हुआ कि केवल रिजर्व का ही गन्ना लिया जाएगा। 13 तारीख से मिल चला, लेकिन मिल अपने व्यवस्था के हिसाब से मैंने 90% खाली फ्री यूपी का गन्ना तक आ रहा है और हम रिजर्व के किसान गन्ना सूख रहा है, हम लोग मर रहे हैं। ये मिल मनमाना व्यवस्था के लिए है। इसके विरोध में हम लोग फिर एसडीओ साहब को ज्ञापन दिए कि 2 तारीख को रोड जाम करेंगे। एसडीओ साहब के स्टोनो फोन पर कहे कि उनकी भाई की शादी है, छुट्टी में गए हैं, 6 तारीख तक बोले हैं कि आप लोग आंदोलन स्थगित रखिए, हम आते हैं तो समाधान करेंगे मिल वालों को बुला के।
बिहार सरकार भले ही बेहतर शिक्षा के लाख दावे करे, लेकिन कहीं ना कहीं इससे उलट तस्वीरें आ ही जाती हैं। ताजा मामला सहरसा के लालपुर पंचायत नौला प्रखंड नवहट्टा का है, जहां के हेडमास्टर ललन कुमार वर्मा की मनमानी से परेशान होकर यहां के ग्रामीणों ने जिला शिक्षा अधिकारी से उनसे उनकी शिकायत की है। उन पर ग्रामीणों ने आरोप लगाए हैं कि ना तो वो बच्चों को रूटीन वाइज खाना दिलवाते हैं और ना ही बच्चों को यहां बेहतर शिक्षा मुहैया कराती है। इस लापरवाही से ग्रामीणों में भारी रोष दिखाई दे रहा है।
हम लोग का स्कूल व्यवस्थित ढंग से नहीं चल रहा है और स्कूल में जो MDM चलाया जा रहा है, MDM कभी सही तरीका से नहीं चलता है और मेनू के अनुसार भोजन नहीं मिलता है और जो भी भोजन मिलता है 450 बच्चों का एंट्री होता है, 400 का एंट्री होता है, तो उसमें 50 से 60 बच्चे रहते हैं, उनको भी सही भोजन नहीं मिलता है।
स्कूल को सुचारू रूप से चलाना है। स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं वो अपने मनमानी ढंग से सारे काम करते हैं, चाहे वो पोशाक राशि हो, चाहे वो छात्रवृत्ति का पैसा हो या फिर पढ़ाई लिखाई का मामला हो, जो भी स्कूल के जितने भी सारे क्रियाएं हैं वो सारे अपने मनमानी तरीके से करते हैं।
खबर बेतिया से है, जहां नगर निकाय चुनाव की घोषणा के बाद एक बार फिर प्रत्याशियों की सरगर्मी बढ़ गई है और चुनाव का रास्ता साफ होते ही प्रत्याशी एक बार फिर चुनाव के मैदान में उतर गए हैं। वहीं जनसंपर्क के दौरान उपसभापति उम्मीदवार राम बाबू ने बताया कि अगर जनता उनको मौका देती है तो न्याय के साथ विकास होगा और सरकार ने जिन लोगों के लिए योजना चलाना शुरू किया है वो लाभ भी उन्हीं लोगों को दिया जाएगा।
जनता जो है समझदार है, अपना सोच समझ के ही प्रत्याशी को चुनेगी और बदलाव भी जरूरी है, बहुत ज़रूरी है।
तो क्या लगता है राम बाबू के आने से विकास होगा?
उम्मीद तो हो, आशा तो है, उम्मीद तो है कि इनके आने से, बदलाव होने से कहीं विकास हो, अच्छा हो, बेहतर हो इससे।
जनता जो है पढ़े लिखे नौजवान और युवा कैंडिडेट को चुनेगी। अभी जो कैंडिडेट है चेयरमैन प्रत्याशी, इसमें 4-5 लोग हैं जो प्रमुख हैं, यही लोग लड़ाई में हैं और इनमें से 2 से 3 लोग तो पहले भी चेयरमैन उप चेयरमैन रह चुके हैं। इनको जनता बखूबी जान चुकी है कितने करप्ट हैं, कितने भ्रष्टाचार ये हैं। और इस बार स्वच्छ सुंदर साफ छवि की प्रत्याशी शोभा देवी को लोग मूड बना चुके हैं।
खबर मोतिहारी से है, जहां का सदर अस्पताल परिसर रण क्षेत्र में तब्दील हो गया। बता दें, अस्पताल में इलाजतन महिला पर नजर रखने के लिए पहुंचे विरोधी पक्ष के एक व्यक्ति की महिला और बेटे ने जमकर पिटाई कर दी, जिसके बाद में डॉक्टरों और सुरक्षा गार्डों के बीच बचाव कराने पर मामला शांत हुआ।
मुझको मारा है, मेरे साथ रेप किया है, मेरे साथ कपड़ा फटा है, फाड़ दिया है। मेरा बेटा का भी अपहरण का लगा के मेरा बेटा के लूटने की कोशिश कर रहा है, उधर जेल में भेजने के लिए, अपहरण करने के लिए। हमारा बाबू नीट का तैयारी करता है केरला में।
लौटेंगे छोटे से ब्रेक के बाद, बने रहिए prime TV के साथ।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
डांस भी होगा, मस्ती भी होगी, लगेगा हंसी का जबरदस्त ठहाका। आधे घंटे होगा भरपूर मनोरंजन जब आप देखेंगे मजेदार वीडियोस। वायरल स्टेशन सिर्फ prime TV पर।
अस्थमा हो या फिर आर्थराइटिस, डायबिटीज हो या फिर कोई और डिसऑर्डर, आपको मिलेगी सेहत से जुड़ी हर जानकारी। एक्सपर्ट्स देंगे अपनी राय। हेल्थ मंत्रा शनिवार और रविवार शाम 6 बजे सिर्फ prime TV पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करते हैं खबरों की ओर। खबर नालंदा से है, जहां दयालपुर गांव के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आने से बाइक सवार युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे आनन फानन में इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई। वहीं बाइक पर सवार दूसरा युवक भी गंभीर रूप से घायल हो गया, जिनका इलाज निजी क्लिनिक में चल रहा है।
चंडी के बगल में इनको ससुराल हुआ, बच्चा के वहाँ तबीयत खराब था, देखने जा रहे थे। उसी दरमियान में एक अनिल कुमार और सुनील कुमार दोनों भाई हैं, तो अनिल कुमार का वहाँ ससुराल हुआ तो बच्चा को देखने जा रहा था, तो यहाँ परांचक और दयालपुर के बीच में दुर्घटना हो गया।
खबर मोतिहारी से है, जहां एसएसबी 71वीं बटालियन पिपरा कोटी के द्वारा 1 दिसंबर से 15 दिसंबर तक स्वच्छता पखवाड़ा मनाया जा रहा है। इस दौरान एसएसबी 71वीं बटालियन के कार्यवाहक कमांडेंट श्री प्रतीक गुप्ता के नेतृत्व में एसएसबी जवानों के द्वारा एक स्वच्छता जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। जागरूकता रैली बटालियन के मुख्य द्वार से पिपरा कोठी बाजार, बस स्टैंड, भारतीय डाकघर, अचल व प्रखंड कार्यालय पिपरा कोठी तक निकाली गई। बता दें, इस रैली में एसएसबी के जवानों ने स्थानीय नागरिकों को स्वच्छता के बारे में बताया और इससे होने वाले लाभों के प्रति जागरूक किया।
खबर नवादा से है, जहां अज्ञात अपराधियों ने हथियार के बल पर 4 लोगों के साथ लूट की घटना को अंजाम दिया। बता दें, नवादा शहर के सटे बिहारी घाट के समीप इस घटना को अंजाम दिया गया है। सभी प्रतीक नवादा के अलग अलग क्षेत्र से काम कर वापस अपने घर लौट रहे थे। इसी दौरान आधा दर्जन की संख्या में मौजूद रहे अपराधियों ने मारपीट की। यही नहीं, विरोध करने पर अपराधियों ने युवक को पीटा भी और ब्लेड से वार कर जख्मी कर दिया। बता दें, अब तक कुल 3 थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। फिलहाल पुलिस आगे के मामले में जुट गई है।
5 बजे सुबह 26 तारीख के आ रहे थे और दो गो लड़का था मोटरसाइकिल से, मेरा साइकिल में सटा दिया। और उसके बाद मैं कहा कि बस तुमको ठंडा लग रहा है, तो कहे ठंडा के दिन है तो ठंडा नहीं लगेगा तो क्या है? तो बोले जो है निकालना है सो निकाल कर दो। तो जो निकालना है निकाल लो, और क्या है, भीड़ है।
पहले आया, पीछे से मार के गिरा दिया, ठीक है। उसके बाद पैकेट वगैरह चेक करने लगा, एक मुंह वगैरह दाब दिया था, तीन लोग था वो लोग। हाँ, उसके बाद फिर पैसा मांगने लगा, नहीं मतलब बोले नहीं है मेरे पास, फिर ब्लेड यहाँ मार दिया।
काम करते हैं मेडिकल में, गोला रोड में। इसमें 7:30 बजे घर जा रहे थे, वहाँ पे छीन छोड़ हुआ, 2000 रुपया छीन लिया और लॉकेट को बजन भी छीन लिया, पैसा मोबाइल भी छीन लिया और मारबो किया।
घर लौट रहे थे नवादा से संध्या 5:30 बजे समथिंग में। पर्स था, मोबाइल था, ले लिया। पर्स में 2500 रुपया।
खबर नवादा से है, जहां कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव में महागठबंधन की हार के बाद सियासी गलियारों में इस बात को लेकर राजनीतिक दल अपनी राजनीति रोटी सेक रहे हैं। जहां कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव में बीजेपी की जीत पर कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जीत की बधाई दी। वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह ने कुढ़नी उपचुनाव में जदयू की हार पर Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कहा कि बिहार में मिले जनादेश के साथ विश्वासघात का परिणाम है। कुढ़नी उपचुनाव में जनता ने जदयू को हराने का काम किया है।
बहुत सारे जिले में तो एक विधायक नहीं है। और कल इनकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है। मैं पेपर में देख रहा था कि 9 राज्यों में कैसे चुनाव लड़ा जाए उस पर चर्चा करेंगे। अरे पहले बिहार को तो देखिए, बिहार तो बचाइए जहां से आप सिमट रहे हैं। इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बहुत बड़ा दावा किया था कि कुढ़नी से जो है भारतीय जनता पार्टी मुक्त बिहार बनने लगेगा। अरे साहब, आप तो मुक्त बिहार, कुढ़नी जनता ने तो जनता दल को वहां से मुक्त कर दिया।
बिहार की खबरों के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक ले देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
राजनीति से जुड़ी हर एक खबर पर होगी हमारी नजर।
न कोई शोर शराबा, न कोई एजेंडा।
जिम्मेदारों से करते हैं तीखे सवाल।
जनता के मुद्दों का रखते हैं ख्याल हम। पक्ष।